एक और बड़ी खबर आपको बता दें, पंजाब में विधानसभा चुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू है। 25 जनवरी से 1 फरवरी तक चलेगी प्रक्रिया। सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक होगा नामांकन। 2 फरवरी को होगा नामांकन पत्रों की पड़ताल। नामांकन वापस लेने की आखिरी तारीख 4 फरवरी है। पंजाब में 20 फरवरी को डाले जाएँगे वोट। 117 विधानसभा सीटों के लिए होगा मतदान। पंजाब में 10 मार्च को होगी वोटों की गिनती। बता दें कि पंजाब में चौदह हजार सात सौ इक्यावन पोलिंग स्थानों पर 24,740 पोलिंग बूथ स्थापित किए गए हैं, जबकि पंजाब में वोटिंग के दिन सभी बूथों से वेबकास्टिंग की जाएगी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां आज पंजाब में भी नामांकन की प्रक्रिया जारी रहेगी। आपको बताते चलें कि पंजाब में विधानसभा चुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू होगा। सुबह 11 बजे से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। 25 जनवरी से 1 फरवरी तक चलेगी प्रक्रिया। सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक होगा नामांकन। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता ईशा ठाकुर हमारे साथ इसी खबर पर लाइव जुड़ चुकी हैं। ईशा, आज से पंजाब में भी नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। 25 जनवरी से लेकर जो आगे तक इस प्रक्रिया को जारी रखने का सिलसिला जारी रहेगा। अभी उम्मीदवार वहां पर पहुंचेंगे 11 बजे से। क्या कुछ अपडेट्स आपके पास हैं?
जी बिल्कुल, आज से पंजाब में भी नामांकन की जो प्रक्रिया है वो शुरू होने जा रही है। सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक नामांकन भरा जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना के चलते इस वक्त हालात बने हुए हैं उसके मद्देनजर जो समय सीमा है उसे कम रखा गया है।
हम्म।
सुबह 11 बजे से 3 बजे तक समय निर्धारित किया गया है। और आज क्योंकि पहला दिन है तो ऐसे माना जा रहा है कि जो बड़े दिग्गज नेता हैं पंजाब की राजनीति के, वो आज न छोड़कर 2-3 दिनों के भीतर अपना नामांकन भरने वाले हैं। तो ऐसे में आज से हालांकि पंजाब में नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 1 तारीख तक नामांकन भर सकते हैं, 2 को नामांकन पत्रों का पड़ताल होगा और 4 तारीख को नामांकन वापस लेने की अंतिम तिथि है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में जिस तरीके से कोविड नियमों का पालन करने की भी यहाँ पर उम्मीदवारों को हिदायत चुनाव आयोग की तरफ से दी गई है।
हम्म।
अगर कोई उम्मीदवार नामांकन भरने के लिए रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस में जाएगा तो उसके साथ 2 अन्य लोग जा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। और 100 मीटर के दायरे में 2 गाड़ी ही वहां पर आ सकती है, उससे ज्यादा नहीं। तो ऐसे में कई पाबंदियां भी यहाँ पर लगाई गई हैं और एक और, और ऑप्शन कोविड के चलते दिया गया है कि ऑनलाइन फॉर्म भी आप नामांकन भी भर सकते हैं। उसमें पहले आपको अकाउंट बनाना होगा, अकाउंट बनाने के बाद अपने फॉर्म को फिल करना होगा। लेकिन जो ऑनलाइन यहाँ पर सुविधा चुनाव आयोग ने दी है उसके जब फॉर्म आपको फिल करना होगा उसके बाद आपको रिटर्निंग ऑफिसर के पास भी जाना होगा उस फॉर्म को लेकर।
हम्म।
तो ऐसे में माना जा रहा है कि ऑनलाइन बहुत कम ऐसे उम्मीदवार होंगे जो ऑनलाइन अपने फॉर्म को भरेंगे, क्योंकि उन्हें बाद में तस्दीक करवाने के लिए रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस में भी जाना पड़ेगा। तो ऐसे में जो ज्यादातर उम्मीदवार हैं ये माना जा रहा है कि वो खुद फिजिकली जाकर ही रिटर्निंग ऑफिसर के वहां पर अपना नामांकन भर सकते हैं, क्योंकि पंजाब में श्री गुरु रविदास गुरु रविदास जयंती थी, उसके चलते तिथि में तब्दीली की गई, क्योंकि लगातार राजनीतिक पार्टियों की तरफ से भी इसकी मांग की गई थी।
जी।
यही वजह है कि जो नामांकन प्रक्रिया है वो 21 की बजाय आज से शुरू होने जा रही है।
हम्म। हम्म।
वहीं अगर बात करें यहाँ पर रजिस्टर्ड वोटर्स की तो दो करोड़ बारह लाख पचहत्तर हजार छियासठ रजिस्टर्ड वोट, वोटर है पंजाब में। लेकिन इस बार की जो पंजाब के जो चुनाव होने वाले हैं बड़े ही दिलचस्प होंगे पूजा, क्योंकि इस बार पंजाब में दो तीन पार्टियां नहीं बल्कि काफी पार्टियां इस वक्त चुनाव मैदान में और सभी कहीं ना कहीं एक दूसरे को टक्कर देती नजर आ रही है। यहाँ तक कि जो किसान जत्थेबंदियां हैं पंजाब की वो चुनाव मैदान में हैं।
बिल्कुल।
ऐसे में कहीं ना कहीं वो भी जो पार्टियां हैं राजनीतिक उनको टक्कर देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि सत्तर फीसदी अगर वोटर की बात करें वो किसानी से जुड़े हुए हैं। ऐसे में आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो रही है। आज राष्ट्रीय मतदाता अधिकार दिवस भी है, तो ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि जो लगातार लोगों से अपील भी की जा रही है कि इस बार वो बढ़ चढ़कर अपने मतदान का प्रयोग करें। तो अब देखना होगा कि तस्वीरें किस तरीके की आती है। सुबह 11 बजे से 3 बजे का समय निर्धारित है।
हम्म।
कौन-कौन ऐसे पंजाब की राजनीति से जुड़े नेता हैं जो आज अपना नामांकन भरते हैं। जी
बिल्कुल, देखिए नामांकन की प्रक्रिया आज से शुरू है ईशा, और किसी भी प्रकार के जुलूस पर इलेक्शन कमीशन की ओर से साफ तौर पर रोक लगा दी गई है और कहा भी गया है कि उम्मीदवार किसी भी दो व्यक्ति को अपने साथ लेकर जा सकता है। इसको ले, लेकर क्या कुछ व्यवस्था वहां पर की गई है वो भी आपसे जानना चाहूंगी, क्योंकि 11 बजे से 3 बजे तक ये प्रक्रिया चलनी है और उम्मीदवारों का आने का सिलसिला भी जारी रहेगा इस टाइम।
जी बिल्कुल, देखिए 31 फरवरी जिस तरीके से जो चुनाव आयोग है उनकी तरफ से 31 फरवरी तक इस, माफ कीजिएगा, 31 जनवरी तक इस तरीके की रोक यहां पर लगाई गई है कि आप रोड शो नहीं कर सकते हैं, चुनावी रैलियां नहीं निकाल सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद यहां पर जितने भी पार्टी के तमाम नेता हैं उनकी तरफ से रोड शो भी निकाला जा रहा है, चुनावी रैलियां भी की जा रही है।
हम्म।
जो संख्या यहाँ पर सीमित की गई है उस संख्या से अधिक ज्यादा लोग यहाँ पर इकट्ठे हो रहे हैं और आज नामांकन की प्रक्रिया जरूर यहाँ पर शुरू होने जा रही है, जिसमें कई पाबंदियां लगाई गई है कि आप जुलूस नहीं निकालेंगे, क्योंकि अमूमन देखा जाता है कि जब नॉमिनेशन फाइल करने के लिए कोई कैंडिडेट आता है तो उनके साथ उनके समर्थक ढोल नगाड़े बजाते हुए आते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन पंजाब की राजनीति की अगर बात करें तो यहाँ पर यह माना जा रहा है कि ऑफिसर महज ही रिटर्निंग ऑफिसर के पास से तीन लोग जाएं, लेकिन बाहर जो उनके समर्थक हैं उनकी संख्या बढ़ सकती है, क्योंकि पंजाब में जो पाबंदियां लगाई गई है रोड शो और रैलियों को लेकर, उसे भी फॉलो जो राजनेता हैं वो नहीं कर रहे हैं। जगह जगह कोरोना नियमों की धज्जियां यहां पर उड़ाई जा रही है। हमने देखा कि भगवंत मान जो कि आम आदमी पार्टी के सीएम उम्मीदवार हैं, जब पहली बार संगरूर में रविवार को गए, धूरी से चुनाव लड़ने वाले हैं, बड़ा रोड शो उनकी तरफ से किया गया और वहां उनको चुनाव आयोग की तरफ से हालांकि नोटिस भी भेजा गया, लेकिन इन नोटिस को जो ये राजनेता हैं इतना सीरियस नहीं ले रहे हैं।
जी। जी।
जगह-जगह जो कोरोना नियमों की धज्जियां हैं वो खुद ये राजनेता उड़ाते नजर आ रहे हैं।
हम्म।
हालांकि पाबंदियां जरूर लगी है। तो ऐसे में आज की तस्वीर भी देखने वाली होगी कि नामांकन प्रक्रिया भरने जब कोई राजनेता आता है तो उनके समर्थक कितने होंगे, क्या उनके समर्थकों को रोका जाता है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। जी।
बिल्कुल ईशा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।